कॉमन वेल्ट में भारते खिलाडियों का दमखम देखने को मिल रहा है जहां पहले और दूसरे दिन भारते बेट्रियों का दबदबा देखने को मिला तो वहीं तीसरे दिन भारत के बेटे सतीश शिवलिंगम ने तेश का नाम रोशन किया वेटलिफ्टिंग में सतीश ने तीसरे दिन भारत की जोली में तीसरा गोल्ड मैडल डाला है Commonwealth Games में अभी तक महिला वेटलिफटर जीर चर्चा में रही है मीरा बाई से लेकर संजीता चानू ने वर्ल नेवल वेटलिफ्टिंग में अपना दमखम दिखाते हुए भारत का नाम उचा किया लेकिन अब पुरुष भी देश का नाम रोशन कर रहे हैं गोल्ड कोस्ट Commonwealth खेलो में सभी को एक पुरुष वेटलिफटर से उम्मीद थी जिस पर सतीश शिवलिंगम ना सिर्फ खरे उत्रे बलकि गोल्ड मैडल भी अपने नाम किया सतीश शिवलिंगम ने 77 किलो क्राम में कुल 317 किलो वजर उठा कर सोना जीता है इंग्लैंड के जैक ओलिवर ने सतीश के सामने कड़ी चुनौतीस जरूर पेश की लेकि सतीश ने अपना दब दबा बर करा रखा और जैक को मात देते हुए गोल्ड अपने नाम कर लिया भारत के पास अब तक तीन गोल्ड मैडल आ चुके हैं और वो तीनों वेट लिफ्टिंग में ही मिले है डिवलाइफ के रिपोर्ट